जातीय जनगणना को लेकर गोलाबंदी, लालू से मिले झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन, इसे अहम मुलाकात माना जा रहा है। सीएम ने बताया औपचारिक मुलाकात। जातीय जनगणना को लेकर देश में राजनीतिक घटनाक्रम लगातार बदल रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में केंद्र सरकार ने एक बार फिर जातीय जनगणना नहीं कराने की बात कही, जिसके बाद विपक्षी पार्टियों में उबाल आ गया है। इसे लेकर अब सभी क्षेत्रीय दल गोलबंदी करने में लगे हैं। इसी बीच झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन का दिल्ली में आरजेडी सुप्रीमो लालू यादव से मिलना आगे की रणनीति का हिस्सा माना जा रहा है। हालांकि हेमंत सोरेन सरकार ने रविवार को ट्वीट पर इसे महज एक औपचारिक मुलाकात बताया। हेमंत सोरेन ने लिखा है कि कल रात दिल्ली में राजद सुप्रीमो और मेरे अभिभावक स्वरूप आदरणीय श्री लालू प्रसाद जी से मुलाकात कर उसका कुशल क्षेम पूछा। परमात्मा आपको उत्तम स्वास्थ्य और दीर्घ आयु प्रदान करे, यही कामना करते हुए बताया जा रहा है कि पिछले दिनों तेजस्वी यादव रांची दौरे पर थे, तब जातीय जनगणना को लेकर उन्होंने खास तौर पर हेमंत सोरेन से मुलाकात की थी। सिमडेगा के हॉकी खिलाड़ी अब कंप्यूटर में भी होंगे हुनरमंद, अमेरिका से ऑनलाइन सीख रहे अंग्रेजी। झारखंड के सिमडेगा में सहभागी कंप्यूटर एजुकेशन द्वारा हर रविवार को 50 हॉकी खिलाड़ियों को निःशुल्क कंप्यूटर की शिक्षा उपलब्ध करा रहा है। वहीं अमेरिका से भारतीय मूल की डॉक्टर मनीष भी सप्ताह में एक दिन खिलाड़ियों की ऑनलाइन अंग्रेजी सिखा रही है। सिमडेगा जिला के हॉकी खिलाड़ी भले ही देश विदेश में अपना परचम लहरा रहे हैं, लेकिन शैक्षणिक एवं बातचीत करने में अन्य प्रदेशों के खिलाड़ियों से काफ़ी पीछे है। इसे देखते हुए हॉकी सिमडेगा ने 2015 से ही हॉकी खिलाड़ियों के लिए अंग्रेजी पढ़ाई एवं क्विज भाषण प्रतियोगिता आदि की शुरुआत की थी। इससे भी खिलाड़ियों में थोड़ी झिझक कमी हुई है। हजारीबाग में पत्नी की हत्या कर एक सौ बावन किलोमीटर दूर बिहार के औरंगाबाद में शव को फेंका पति गिरफ्तार। हजारीबाग शहर के मटवारी मोहल्ला निवासी संजीव सिंह ने पत्नी पूजा सिंह की हत्या कर एक सौ बावन किलोमीटर दूर बिहार के औरंगाबाद के जंगल में फेंक दिया। पति संजीव सिंह द्वारा पत्नी के शव को औरंगाबाद मुफस्सिल थाना की पुलिस ने फेंकते देखा। तत्काल संजीव को पकड़ा और शव को कब्जे में किया। इसके बाद बिहार पुलिस ने इसकी जानकारी हजारीबाग एसपी मनोज रत्न चौथे को दी।
घटना की जानकारी के बाद हजारीबाग के कोर्रा पुलिस ने मटवारी स्थित आरोपी संजीव सिंह के घर पहुंचकर पूछताछ किया। थाना प्रभारी प्रशांत कुमार मिश्रा के मुताबिक आरोपी के माता-पिता ने बताया कि संजीव सिंह और उनकी पत्नी पूजा सिंह के बीच हमेशा विवाद होता था। दोनों के बीच बाईस सितंबर को भी काफी अनबन हुआ। इसके बाद संजीव रात में ही अपने कार से कहीं निकला, लेकिन उनकी पत्नी पूजा घर में नहीं थी। पुलिस के अनुसार संजीव ने पूजा को गला दबाकर हत्या किया। बाद में शव को कार में डालकर गुप्त स्थान पर फेंकने चला गया। राजेंद्र विद्यालय में बच्चों से जुर्माना वसूलने पर भड़के पूर्व एमएलए कुणाल, शिक्षा विभाग ने मांगी रिपोर्ट। कोरोना काल में पहले से परेशान अभिभावकों पर और एक गाज गिरी है। जमशेदपुर के स्कूल राजेंद्र विद्यालय में बच्चों की मोबाइल जब्त कर फाइन के तौर पर पाँच पाँच हजार वसूले गए हैं। जानकारी मिलते ही पूर्व विधायक सह प्रदेश भाजपा प्रवक्ता कुणाल ने शनिवार को ट्वीट कर शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो और पूर्व सिंहभूम के डीसी सूरज कुमार से मामले में संज्ञान लेकर उचित हस्तक्षेप का आग्रह किया। पूर्व विधायक कुणाल ने ट्वीट कर सवाल उठाते हुए राज्य के शिक्षा मंत्री से पूछा है कि कोविड काल में जब महीनों से शिक्षा ऑनलाइन व्यवस्थाओं पर निर्भर रही, ऐसे में निजी स्कूल द्वारा वसूले गए जुर्माने का क्या औचित्य है। बच्चे एक अरसे से मोबाइल के माध्यम से शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि पढ़ाई की सामग्री मोबाइल में सेव है, अब रेफरेंस के लिए मोबाइल स्कूल लेकर चले गए तो अब ये अपराध कैसा हो गया। पहले डेढ़ सालों से लत लगाई गई और अब फाइन लिया जा रहा है, जो हास्यास्पद और अविवेकपूर्ण है। सीएम हेमंत की अगुवाई में गृहमंत्री अमित शाह से मिला सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल, बोले समय की मांग है जातीय जनगणना। जाति आधारित जनगणना, नक्सलवाद समेत अन्य मुद्दों को लेकर झारखंड का सर्वदलीय शिष्टमंडल नई दिल्ली में गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की। रविवार की शाम हुई इस मुलाकात में झारखंड के सर्वदलीय शिष्टमंडल ने जातीय जनगणना में सरना धर्म कोड को लागू करने समेत अन्य मुद्दों पर गृह मंत्री श्री शाह को अवगत कराया। इस दौरान गृह मंत्री को सौंपे गए मांग पत्र के माध्यम से जाति आधारित जनगणना कराए जाने की सिफारिश की है। गृह मंत्री अमित शाह को मांगा पत्र सौंपते झारखंड के सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल। गृह मंत्री से भेंट करने के बाद सीएम हेमंत सोरेन ने कहा कि जाति आधारित जनगणना समय की है, इस मांग को पूरा करना केंद्र की जिम्मेदारी। उन्होंने कहा कि हमने अपनी बात गृह मंत्री अमित शाह को अवगत करा दिया है। जाति आधारित जनगणना में सरना कोड को लागू करने की मांग की गई है।
झारखंड के रांची में सभी घरों को फ्री टैप वाटर कनेक्शन, ये है हेमंत सोरेन सरकार की प्राथमिकता। झारखंड के हर शहरी नागरिक के घर तक नल के माध्यम से पानी पहुंचे, इसे लेकर झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार गंभीर है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का नगर विकास एवं आवास विभाग को स्पष्ट निर्देश है कि हर व्यक्ति को स्वच्छ पानी पीने का अधिकार है, इसलिए पानी का कनेक्शन हर घर को मिलना चाहिए और वो भी निःशुल्क। हर घर तक शुद्ध पेयजल पहुंचे और प्रत्येक घर को निःशुल्क कनेक्शन मिले। इसके साथ ही शहरी जलापूर्ति व्यवस्था में सुधार को लेकर राज्य सरकार Jharkhand urban water supply project चला रही है। रांची के सभी घरों को निःशुल्क टैप वाटर कनेक्शन दिया जाएगा। बीपीएल परिवारों के लिए निःशुल्क जलापूर्ति की व्यवस्था राज्य सरकार की ओर से की गई। हाल में ही पेय जल आपूर्ति योजना की त्वरित गति से गुणवत्ता युक्त क्रियान्वयन के लिए नगर विकास एवं आवास विभाग ने एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ एक हज़ार एक सौ अड़सठ करोड़ रुपया का लोन साइन किया है। राज्य सरकार शहरी क्षेत्र में पेयजल कनेक्शन को एक मुहिम की तरह चला रही है ताकि लोगों को अपने घर में शुद्ध पेयजल मिले और उन्हें पीने के पानी के लिए इधर उधर भटकना ना पड़े और ना ही इसके लिए बोरिंग पर निर्भर रहना पड़े। राज्य सरकार ने इसे के लिए जल नीति 2020 को अधिसूचित किया है, जो कि जनवरी 2021 से लागू है। इस नीति के तहत सरकार चाहे तो किसी भी आय श्रेणी के शहरी परिवार के आवासीय घर में वाटर कनेक्शन देने के एवज में कोई निःशुल्क शुल्क नहीं लेगी। इस नीति के तहत राज्य सरकार ने शहरी घरों में वाटर कनेक्शन निःशुल्क कर दिया है। रांची के हटिया डैम में तीन साल के लिए जमा है पानी, इस तरह उपयोग तो नहीं होगी बर्बादी। झारखंड की राजधानी रांची में पिछले दिनों लगातार बारिश से हटिया डैम में पानी लबालब भर गया। अधिक पानी भरने के कारण डैम से पानी लगातार ओवरफ्लो हो रहा है। अब भी गेट नंबर तीन के ऊपर से पानी का बहाव हो रहा है। इसके कारण पेयजल स्वच्छता एवं जल संसाधन विभाग के अधिकारी अलर्ट मोड में है। विभाग ने डैम का पानी सही उपयोग करने पर जोर दिया ताकि अगले तीन साल तक पानी का राशनिंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बता दें कि हटिया डैम की क्षमता उनचालीस फीट है। डैम में इससे अधिक जमा हो जाने से पिछले तीन दिनों से ओवरफ्लो हो रहा है। हालांकि विभाग की ओर से स्क्वायर वेल खोला गया है, इसके बावजूद जलस्तर में कोई खास कमी देखने को नहीं मिल रही है। डैम में क्षमता से अधिक पानी होने और लगातार ओवरफ्लो होने के बाद भी विभाग की ओर से फटाक खोलने को लेकर अभी कोई निर्णय नहीं लिया गया है।